prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. Mumbra bypass Y junction के पास एक Tmc का गार्डन है और इस गार्डन में कभी बच्चे खेला करते थे, मगर अब उस गार्डन की हालत काफ़ी ख़राब है। दरअसल इस गार्डन पर सलीम मंसूरी नाम के एक शख्स का दावा है कि ये ज़मीन उसकी है और उन्होंने कई साल पहले इसे ख़रीदा था और गार्डन पर कोर्ट के ऑर्डर का एक नोटिस बोर्ड भी लगा रखा है। वहीं आर टी आई कार्यकर्ता ओवैस मकसूद शेख का कहना है कि ये Tmc का गार्डन है। इस गार्डन को फिर से ठीक करके शुरू करने के लिए ओवैस Tmc से पत्र व्यवहार भी कर रहे हैं। इस दौरान हमने सलीम मंसूरी से भी कहा कि वो भी अपना पक्ष रख सकते हैं, मगर उन्होंने कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से मना कर दिया। वहीं ओवैस का कहना है कि ये Tmc का गार्डन है और झूले टूट गए हैं, यहाँ गाड़ियाँ पार्क की जा रही हैं, कई गाड़ियाँ यहाँ भंगार हालत में पड़ी हुई हैं। उनकी कोशिश है कि जल्द से जल्द इस गार्डन की साफ सफाई की जाएगी और मनपा से पत्र व्यवहार के जरिए इस गार्डन को फिर से बनाकर इसे शुरू किया जाएगा ताकि यहाँ पर बच्चे खेल सकें। वहीं सलीम मंसूरी ने अपना पक्ष नहीं रखा है, लेकिन अगर वो अपना पक्ष रखना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। आर टी आई कार्यकर्ता ओवैस मकसूद शेख ने इस गार्डन को लेकर क्या कुछ कहा है, सुनिए।
अरे भाई, दरअसल ये जो पहले Tmc का गार्डन था, लेकिन इसको लेकर अब कुछ विवाद चल रहा है। तो सलीम मंसूरी नाम के जो व्यक्ति हैं उनका कहना है कि ये उनकी ज़मीन है और आप लोग कह रहे हैं कि ये Tmc का गार्डन था। तो दरअसल उन्होंने यहाँ पर एक नोटिस भी लगा के रखा है। क्या है पूरा मामला ये?
जी सर, ये Tmc का गार्डन है, पहले भी था और है और आगे भी रहेगा इंशाल्लाह। हमारे बच्चे लोग को गार्डन की ज़रूरत है। ये सलीम मंसूरी जो है, इन्होंने ये ऐसे फॉर्जरी पेजेस लेके, पेपर्स लेके आए हैं, जहाँ पर उन्होंने किसी से चौबीस लाख के के नोटरी के पेपर पे ये खरीदा हुआ है किसी तीन पार्टनर से, जो कि फॉल्स है। वो बेस पे उन्होंने क्या किया है, यहाँ पर नोटिस लगाया है ना। उनके पास कुछ Tmc का ऑर्डर है। Tmc का कोविड की वजह से, रोड वाइडनिंग की वजह से इसकी बाउंड्री टूट चुकी है। अभी ये Tmc इसको रिपेयर करेगी, अप एंड रनिंग करेगी और बच्चे लोग खेलेंगे। लेकिन क्या हो गया, मौके का फ़ायदा उठा के जैसे चलता है वैसा ये जो है गार्डन जो है वो कैप्चर कर रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे? पंद्रह साल से Tmc का गार्डन है ये।
इसको लेकर आपने Tmc में भी कुछ पत्र व्यवहार किया?
जी मैं जी मैं असिस्टेंट कमिश्नर जोन टू के पास गया था दो तीन दिन पहले, और उन्होंने भी बोला कि गार्डन है और जो भी ये कर रहा है, गोसावी सर को कॉल करके भी बोला था उन्होंने कि इससे इसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई करे, सलीम मंसूरी के ऊपर गुना दाखिल करे। ये मेरे सामने बात हुई है।
और अभी अवार्ड साहब से भी बात हुई है, अवार्ड साहब ने भी बोले हैं कि गार्डन रहेगा और वो हमारे साथ है। और श्रीधर पाटिल सर ने भी बोला है कि गार्डन है और वो हमारे साथ है। पूरे मुम्ब्रा की आवाम इस पे साथ है, सोसाइटी पूरी साथ में है और सब सब लोग चाहते हैं गार्डन था और रहे और हमेशा रहे।
दरअसल सलीम मंसूरी जो है वो अभी आप लोग के साथ में भी थे और हमने भी उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन वो साफ मना कर रहे हैं इस बारे में बात करने के लिए। तो आप लोगों से कुछ जिक्र किए इस गार्डन को लेकर कि क्या उन्होंने खरीदा था ये गार्डन, क्या किया था, कुछ ऐसा जानकारी दिए थे?
जी, हमने फर्स्ट टाइम उनको आज देखे हैं कि और हमने उनको बोला है कि क्या है करके, वो पेपर्स भी दिखाए लेकिन हमारे पास कुछ आए नहीं है। सेकंड चीज़ है जो सर सर आपका प्रहार वाले जो सर है उनके पास गए थे और उनको बाइट देने के लिए बोले थे, तो वो सरासर मना कर दिए और वो कुछ एनकरेज सामने आने भी नहीं रेडी। अभी जिसके पास सब है तो क्यों नहीं आता, जैसे हम सामने आते वैसे क्यों नहीं आते सामने, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होगा। आइए सामने, आपका पार्ट रखिए कि आपने गार्डन कब खरीदा Tmc से और फिर आप लेके जाइए जगह, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपने Tmc से गार्डन खरीदा क्या? ये Tmc पंद्रह साल से मेंटेन कर रही है, इसमें ट्रांसफार्मर Tmc ने एन ओ सी देके एम एस सी बी को दिया हुआ है। जब Tmc की लैंड है तो इसको कैसे आप खरीद सकते हो? कोई गार्डन थोड़ी ना खरीद सकता। मैं कल को मैं भी बोलूंगा गार्डन खरीदने के लिए, थोड़ी ना खरीद सकता हूँ सर।
वो आपके कुछ बोल रहे थे, किसी जो है सुनने का नाम ले रहे थे, सुनने थे।
जी जी, वो सुरमे फैमिली से उन्होंने खरीदा है और उन्होंने केस किया है जो जो पोस्ट डाले, और वो केस जो है विड्रॉ हुआ है, वो जीते नहीं है। उन्होंने विड्रॉ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में, क्योंकि उनका उनका जो सुरमे साहब है उनका इंतकाल हो गया। ये नाइन्टी थ्री वन है नहीं है, ये जगह जो है खदान की लाइन है, जो जगह वो क्लेम कर रहे हैं वो बाजू में फातिमा पैलेस करके वो है। मैं मानता हूँ वो ओनर है, लेकिन वो बाजू के प्लॉट के, ये प्लॉट के अक्खा मुम्ब्रा तो नहीं खरीद सकते वो। और वो ये पेपर यूज करके लोगों को फॉल्सेशन क्रिएट करके, मिथ क्रिएट करके हमारी जो बच्चे लोग की जगह ले रहे हैं।
तो अभी आप लोग ये झूला वूला लेकर आए हैं, क्या लगाएंगे?
जी, ये झूले पहले के ही है, ये झूले पहले के ही है, इसमें कोई नया आपको झूला दिखेगा नहीं, ये पहले के ही झूले हैं। कोविड की वजह से ये रखे गए थे संभाल के, और बाद में अभी वापस से ये रखे गए क्योंकि ये ये भाई साहब जो है सलीम मंसूरी भाई साहब इसको बार बार नोटिस लगा के हमको परेशान कर रहे हैं, हैरास कर रहे हैं। आज दो पुलिस कांस्टेबल लेके आ गए, बोले पुलिस चौकी बुलाइए। हम लोग उन्हें बोल रहे हैं कि कोर्ट में जाइए आप, हम तो गार्डन यूज कर रहे थे साल से, हम गार्डन यूज करेंगे, आप कोर्ट से ऑर्डर लेके आइए।
ये लोग आप लोग ये झूला वूला लगाने जा रहे हैं क्या?
जी जी जी, ये पहले से ही लगा हुआ था, ये पहले से ही झूला लगा हुआ था, ये वैसे ही है। अब ये बोलेंगे पूरा सब चीज़ उठा लो तो कैसे चलेगा? ये आप, आप देख रहे हैं कब से इधर पे झूला है ये।